आज हम बनाने वाले एक ऐसा Paratha जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाता है। ये Paratha बनता है तुअर के फलियों से। ये फलियाँ मार्केट में बहुत इजीली मिल जाती है। इन फलियों का दाना निकाल के ये Paratha बनाया जाता है। अगर आपको लंच बॉक्स में कोई फटाक से डिश बनानी है तो ये डिश बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाती है। इस पराठे को हम दही, हरा धनिया, हरी मिर्ची की चटनी या फिर अचार के साथ दे सकते हैं। तो चलिए फिर हम रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने लिया है एक किलो के आसपास हरी तुअर की फली, जिसके ऐसे दाने निकाल लिए और मसालों में हमने लिया है चार हरी मिर्ची, आधा टीस्पून के आसपास गरम मसाला, एक टीस्पून के आसपास सौंफ ले ली है, बड़ी सौंफ खाने वाली,
एक चुटकी के आसपास हींग।
और हमने लिया है हाफ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर। हमने हरी मिर्ची यूज़ की है, इसलिए लाल मिर्ची थोड़ी कम यूज़ की है, इससे तीखापन बराबर बैलेंस हो जाएगा। और नमक लिया है हमने टेस्ट वाइज। अब हम ये तुअर के फली के दानों को एक मिक्सर के पॉट में लेके थोड़ा-थोड़ा करके पीसेंगे। ये एक साथ इतने क्वांटिटी में एक टाइम नहीं पिसाएगा, इसलिए हम इसे दो पार्ट में डिवाइड करके पीसेंगे। तो हमने ये पीस के निकाल लिया है। तो हमें इसे इतना चिकना होए तक पीसना है, मतलब ये ऐसे टेक्सचर का हो जाएगा। ठीक है, अब फिर हमें मीडियम फ्लेम पे गैस ऑन करना है। उस पर कढ़ाई रख के एक बड़ा चम्मच के आसपास तेल डालना है और तेल आने के बाद उसमें सौंफ, हींग, इसका तड़का लेना है। जैसे ये तड़का लग जाए और इसमें चिटक आ जाए तो हमने जो मिक्सर पीसा था वो इसमें ऐड कर लेंगे। ध्यान रहे जब हम मिक्सर ऐड करें तो हमारा गैस का फ्लेम मीडियम ही रहे। इसे तेज़ आंच पे नहीं पकाना है वरना ये जल जाएगा। हमें मीडियम फ्लेम में इसे चलाते हुए इसी प्रकार से इसे पकाना है जब तक ये कलर ना चेंज हो जाए और ये थोड़ा सीख ना जाए। अच्छे से इसे मीडियम आंच पे सेकने से इसका कच्चापन और हरापन चला जाएगा। देखिए अब हमारा मिक्सचर अच्छे से कुक हो गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। हमें इसे इस कलर का होने तक ही सेकना है। अब हमें इसे मसाला ऐड करेंगे। हमने इसमें ऐड किया है लाल मिर्ची पाउडर, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से और थोड़ा सा गरम मसाला। हमें मसालों को भी लो फ्लेम पे अच्छे से सेक लेना है। ध्यान रहे कि फ्लेम लो ही रहे और मसाला अच्छे से सिक जाए।
तो हम जैसे रोटी का आटा लगाते वैसा आटा लगा के लेंगे। अब देखिए हमने तीन चार लोगों के हिसाब से आटा लगा लिया है। फिर हम इस आटे से एक गोली बनाएंगे, जैसे हम रोटी बनाते टाइम गोली बनाते ठीक उसी प्रकार। तो देख लिए हमने ऐसे गोली बना ली है। फिर हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और उसके बाद चकले पे ये गोली रख के बेलन की सहायता से इसे ऐसे गोल गोल करके बेलेंगे। हमें पहले थोड़ा छोटा ही बेलना है। उसके बाद ये मसाले की भी एक छोटी सी गोली लेंगे और ये जो हमने पूड़ी जैसा बनाया है छोटा सा उसमें भर लेंगे। तो देखिए हमने इस मसाले को इस पूड़ी में रख लिया है और इसे ऐसे धीरे-धीरे हाथों से, हल्के हाथों से पोटली जैसी बनानी है।
तो देखिए ये इस प्रकार से मसाले की पोटली बन गई है। इसे चारों तरफ से अच्छे से प्रेस करेंगे, इसका कहीं से भी मुंह खुला ना हो, नहीं तो ये मसाला आपका सेकते टाइम निकल जाएगा और फिर Paratha अच्छा नहीं बनेगा। फिर इसे दबाते हुए ऐसे हल्के हाथों से थोड़ा बड़ा होने तक ऐसे गोल गोल करके बेलेंगे। तो हमारी ये रोटी गोल बन के रेडी हो गई है। इसे बहुत ही हल्के हाथों से बेलना है। फिर हम मीडियम फ्लेम पे गैस चालू करेंगे और तवे पे इसे एक साइड से चीट लगने तक सेकेंगे। देखिए हमारे रोटी को एक साइड से चीट आ गया है, हमने रोटी को पलट दिया है। पलटने के बाद हम इसमें थोड़ा सा तेल लगाएंगे और फिर दूसरे साइड से भी इसे पलटेंगे और उस पर भी थोड़ा सा तेल लगाएंगे। हमें दोनों साइड पे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से सेक लेना है। देखिए हमारा Paratha कितने अच्छे से फूल गया है, एकदम गोल गोल। जब हमारा Paratha इस तरीके से ऐसे फूलता है तो इसका ये मतलब होता है कि ये Paratha बहुत ज़्यादा अच्छे से बना है। तो देखिए हमारा गर्मा गर्म और टेस्टी सा Paratha बनके एकदम रेडी है। लग रहा है ना बहुत यम्मी? हाँ, खाने में भी उतना यम्मी है। इस पराठे को आप कभी भी डिनर टाइम पे या लंच टाइम पे इजीली बना सकते हो। ये Paratha बनाने को ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 मिनट आपको लगेगा और ये बहुत जल्दी और बहुत टेस्टी सा बनके रेडी होता है। तो चलिए फिर आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं जल्दी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक खाओ पियो और खुश रहो। Thank you.